Hello everyone, I am Brijesh. In this video we are going to start class 8 math. Exercise 14.2 with question 3. In this question we have factorize the expressions. हमें यहाँ पर कुछ एक्सप्रेशन गिवन है, इनको हमें फैक्टराइज करके लिखना है। तो फर्स्ट यहाँ पर दे रखा है a x square plus b x. अब यहाँ पर हमें क्या करना होगा सॉल्व करने के लिए, इसमें से हमें वो टर्म को बाहर निकालना है जो यहाँ पर कॉमन हो, वो वेरिएबल्स को हमें बाहर निकालना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी है, तो ए तो कॉमन यहाँ नहीं है, यहाँ पर क्या है, एक्स है एंड यहाँ भी एक्स है। तो एक्स यहाँ पर एक ऐसा वेरिएबल है जो दोनों में आ रहा है, तो इसको हम बाहर निकाल लेंगे, कॉमन इसको हम ले लेंगे। जब हम एक्स को कॉमन लेंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर ए बचेगा एंड साथ में एक एक्स बच जाएगा। यहाँ पर एक्स दो थे, एक एक्स हमने बाहर निकाल लिया, तो यहाँ पर कितने एक्स बचे, एक एक्स बच गया एंड ए बच गया साथ में, एंड प्लस में यहाँ पर क्या आएगा, बी आ जाएगा। यहाँ से जो एक्स है वो हमने बाहर निकाल लिया है, इस टाइप से यहाँ पर ये फैक्टराइज हो जाएगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं सेकंड वाला, seven p square plus twenty one q square. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सेवन है, अब यहाँ पर ट्वेंटी वन क्यू स्क्वायर है। अब ट्वेंटी वन को हम लिख सकते हैं सेवन इंटू थ्री, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन होता है इस तरह से। अब इसमें से कॉमन क्या है, सेवन हमने बाहर निकाल लिया, सेवन यहाँ भी है एंड पी स्क्वायर बचेगा यहाँ पर एंड प्लस का साइन आएगा एंड यहाँ पर हमने सेवन बाहर निकाला है ट्वेंटी वन में से, तो यहाँ पर क्या बचा, थ्री बच गया एंड साथ में क्या आ जाएगा, क्यू स्क्वायर। इस टाइप से यहाँ पर हो जाएगा फैक्टोराइज। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं थर्ड वाला। अब यहाँ पर तीन टर्म हमें गिवन है, एक ही है, एक ही है एंड एक यहाँ पर है। अब इसमें से देखिए जो तीनों में एक जो कॉमन हो वो हमें फाइंड करना पड़ेगा। टू सब में आ रहा है, वो टू तो मुझे कॉमन दिख रहा है एंड टू के साथ मुझे एक्स भी दिख रहा है, एक्स यहाँ भी आ रहा है, एक्स यहाँ भी आ रहा है, एक्स यहाँ भी आ रहा है। तो यहाँ पर जो कॉमन आएगा वो यहाँ पर होगा टू एक्स, तो टू एक्स मैं यहाँ पर कॉमन ले लूंगा। अब यहाँ पर क्या बचेगा, टू एक्स मैंने बाहर निकाल लिया है एंड यहाँ पर एक्स थ्री है, तो यहाँ पर कितने बचे, एक्स टू बच गए, एक्स स्क्वायर बच गया, एक्स क्यूब था यहाँ पर एक्स स्क्वायर आ गया। नेक्स्ट यहाँ पर प्लस टू एक्स मैंने बाहर ले लिया, यहाँ पर क्या बचा, y square plus two x मैंने कॉमन ले लिया, यहाँ पर क्या बचा, जेड स्क्वायर। इस टाइप से ये फैक्टराइज हो जाएगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं फोर वाला। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फोर टर्म है। अब इनको सॉल्व करने के लिए इस, अगर मैं यहाँ पर कॉमन देखूँ सब में, तो सब में तो मुझे कॉमन नहीं मिल रहा है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा सॉल्व करने के लिए, इसको सॉल्व करने के लिए हम यूज करेंगे इसमें रीग्रुपिंग मेथड। तो रीग्रुपिंग मेथड मीन्स क्या करते हैं, उसमें हम जो टर्म्स होते हैं उनको हम रीग्रुप करके लिखते हैं, मीन्स यहाँ पर उनको हम हाफ हाफ करके सॉल्व करते हैं, फर्स्ट टू को एंड सेकंड टू को। तो यहाँ पर फर्स्ट टू ये हैं एंड सेकंड टू ये हैं, इस टाइप से। तो इनको हम क्या करेंगे, इनमें से कोई भी वेरिएबल ऐसा होगा जो कॉमन होगा तो हम सेपरेट कॉमन लेंगे यहाँ पर। तो फर्स्ट यहाँ पर ये एम स्क्वायर है, यहाँ पर बी एम स्क्वायर है। अब यहाँ पर मुझे एम स्क्वायर दोनों में दिख रहा है, एम स्क्वायर यहाँ भी है, एम स्क्वायर यहाँ भी है, तो एम स्क्वायर मैंने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर क्या बचा, ए प्लस बी बच गया, A plus B next plus. अब यहाँ पर देखिए यहाँ एन है स्क्वायर है, यहाँ भी एन स्क्वायर है, तो दोनों में मुझे एन स्क्वायर दिख रहा है। जब मैं यहाँ पर एन स्क्वायर को कॉमन ले लूंगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, बी प्लस ए बच जाएगा। एन तो मैंने बाहर निकाल लिया है एन स्क्वायर, तो यहाँ पर यहाँ पर ए प्लस बी है, यहाँ बी प्लस ए है, इक्वल ही है। अगर ए प्लस बी इक्वल यहाँ पर होगा बी प्लस ए के, जिस तरह से फाइव प्लस थ्री एट होता है, थ्री प्लस फाइव भी एट होता है, तो सेम इस तरह से ये भी दोनों इक्वल होंगे। अब यहाँ पर ए प्लस बी दोनों में आ रहा है तो ए प्लस बी बाहर आ जाएगा एंड क्या बचा, m square and n square बच जाएगा। वो यहाँ पर हम लिख देंगे m square plus n square. तो ये इस तरह से फैक्टराइज हो जाएगा फोर वाला पार्ट। अब यहाँ पर हम फिफ्थ वाले पार्ट को सॉल्व करते हैं, इसको भी हम सेम इसी वे से सॉल्व करेंगे। एंड यहाँ पर देखिए एल एम है, यहाँ पर एल है, तो दोनों में कॉमन क्या है, यहाँ पर एल कॉमन है, एल कॉमन है तो यहाँ पर एल मैंने बाहर निकाल लिया है, तो यहाँ पर क्या बचा, एम बच गया, एन प्लस एल बाहर निकाला मैंने तो यहाँ पर क्या बचा, वन बच गया, वन यहाँ पर बच जाएगा और नेक्स्ट यहाँ पर प्लस आएगा। एंड यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या कॉमन है, अगर मैं इसको एम को लिख दूं यहाँ पर m into one and one को वन इंटू वन, इस तरह से मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब यहाँ पर देखिए जो वन है, यहाँ पर कोई भी जो नंबर्स है या फिर वेरिएबल कॉमन तो नहीं आ रहा है इसमें से, तो हम क्या करेंगे, इसमें से वन कॉमन ले लेंगे। तो वन हम कॉमन लेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, सेम ही आ जाएगा, m प्लस वन, इस टाइप से यहाँ पर आ जाएगा। वन कॉमन ले लेंगे तो m प्लस वन हो जाएगा। अगर हम वन की मल्टीप्लाई m प्लस वन से कर देंगे तो यहाँ पर m प्लस वन ही आएगा। अब यहाँ पर देखिए m प्लस वन यहाँ भी है, m प्लस वन यहाँ भी है, तो m प्लस वन यहाँ पर दोनों बार आ रहा है, दो बार यहाँ पर आ रहा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, m प्लस वन को कॉमन ले लेंगे, बाहर निकालेंगे एंड यहाँ पर क्या बचेगा, एक l रह गया, n प्लस का वन आ गया। तो यहाँ पर ये इस तरह से हो जाएगा फिफ्थ वाला पार्ट फैक्टराइज। एंड इसके जो रिमेनिंग पार्ट रह गया वो हम सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर सिक्स वाले पार्ट में Y plus z and y plus z यहाँ पर दो बार दे रखा है ऑलरेडी हमें, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, y प्लस जेड को हम कॉमन ले लेंगे, इसको हम बाहर निकाल लेंगे एंड जो बचेगा उसको हम लिख देंगे। तो यहाँ पर क्या बचा, y बच गया और प्लस नाइन आ गया। तो इस तरह से ये वाला हो जाएगा सिक्स वाला फैक्टराइज। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं सेवन वाला। अब यहाँ पर देखिए इनमें कॉमन क्या है, अब इसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी को फाइव इंटू फोर, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होता है। और नेक्स्ट यहाँ पर एट को यहाँ पर हम लिख सकते हैं फोर इंटू टू और नेक्स्ट टू को यहाँ पर हम लिख सकते हैं टू इंटू वन और इसको यहाँ पर हम लिख सकते हैं फाइव इंटू वन इस तरह से। अब यहाँ पर देखिए फाइव तो कॉमन है ही इन दोनों में, फाइव तो कॉमन आ ही रहा है एंड इसके साथ में यहाँ पर देखिए y यहाँ भी है एंड y यहाँ भी है एंड y भी कॉमन आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फाइव वाई को हम कॉमन ले लेंगे। जब यहाँ पर हम फाइव वाई को कॉमन लेंगे तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, एक तो y रह गया, y की मल्टीप्लाई y से हो जाएगी, y स्क्वायर हो जाएगा एंड साथ में यहाँ पर फाइव है तो फाइव वाई स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा एंड यहाँ पर क्या बचेगा, माइनस का, यहाँ फोर रह गया ओनली। हमने y तो बाहर निकाल लिया है एंड क्या हमने फाइव बाहर निकाला, जो बचा फोर यहाँ पर आ जाएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड साथ में y है तो यहाँ पर y आ जाएगा जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो। मैंने बाहर निकाल लिया तो यहाँ पर ये टर्म बच जाएंगे। अब नेक्स्ट यहाँ पर, यहाँ पर देखिए टू यहाँ भी आ रहा है एंड टू यहाँ भी आ रहा है, तो टू तो कॉमन होगा यहाँ पर एंड टू के साथ यहाँ पर z भी दोनों में आ रहा है एंड टू जेड यहाँ पर कॉमन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम प्लस का टू जेड कॉमन लेते हैं तो यहाँ पर क्या बचा, माइनस का फोर रह गया और नेक्स्ट प्लस का हमने टू जेड बाहर निकाला तो यहाँ पर क्या बचा, y बच गया ओनली। अब यहाँ पर देखिए y प्लस का है फोर माइनस का है, सेम इस तरह से यहाँ पर y प्लस का है फोर माइनस का है, दोनों यहाँ पर सेम है। तो हम क्या करेंगे, y माइनस फोर को हम बाहर निकाल लेंगे, कॉमन ले लेंगे एंड जो बचेगा वो यहाँ पर हम लिख देंगे, वो यहाँ पर है five y plus two z. इस तरह से ये हो जाएगा फैक्टराइज। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं एट्थ वाला। अब टेन को हम लिख सकते हैं फाइव इंटू टू टेन हो जाता है, इसको यहाँ पर टू इंटू टू फोर को हमने लिख दिया एंड इसको हम लिखेंगे फाइव इंटू वन एंड इसको टू इंटू वन इस तरह से। अब यहाँ पर देखिए टू यहाँ भी है, टू यहाँ भी है, तो टू हम बाहर निकालेंगे एंड जो बचेगा वो यहाँ पर बचेगा फाइव एंड साथ में ए भी कॉमन आ रहा है तो यहाँ पर हमें टू ए कॉमन लेना होगा, टू ए, तो बचा यहाँ पर फाइव वी नेक्स्ट यहाँ पर टू बच गया ओनली।
टू ए हमने बाहर निकाला है, ये वाला टू यहाँ पर बच जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर प्लस, अब इसमें से कॉमन क्या आएगा, इसमें से कोई तो कॉमन नहीं आ रहा है, बट जो वन है वो दोनों में आ रहा है, तो हम वन कॉमन ले लेंगे। एंड जो बचेगा यहाँ पर फाइव बी प्लस टू बच जाएगा यहाँ पर, फाइव बी प्लस टू। अब यहाँ पर देखिए five b plus two, five b plus two दोनों में सेम आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे यहाँ पर five b plus two and जो बचेगा उसको हम लिख देंगे टू ए प्लस वन। तो इस तरह से ये वाला फैक्टराइज हो जाएगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट करते हैं नाइन वाला। अब यहाँ पर देखिए सिक्स एक्स वाई है माइनस का फोर वाई। अब सिक्स को हम लिख सकते हैं three into two, three two जा सिक्स, एंड इसको हम लिख सकते हैं two into two, two two जा फोर। तो इसमें से कॉमन क्या है, टू तो कॉमन है, तो हम टू वहाँ निकाल लेंगे। और नेक्स्ट यहाँ पर वाई यहाँ भी आ रहा है, वाई यहाँ भी आ रहा है, वाई भी दोनों में कॉमन है, तो हम वाई भी बाहर निकाल लेंगे। जो बचेगा यहाँ पर थ्री बच गया एंड एक्स रह गया, थ्री एक्स एंड माइनस का यहाँ पर क्या बचा, टू, ओनली टू बच गया। हमने वाई बाहर निकाल लिया है एंड टू बाहर निकाल लिया, तो एक टू बच जाएगा वो यहाँ पर आ जाएगा। और नेक्स्ट इसको अब यहाँ पर देखिए थ्री एक्स माइनस टू है, अब इसको हम लिख सकते हैं थ्री इंटू टू और इसको यहाँ पर थ्री इंटू थ्री इस तरह से। तो दोनों में कॉमन क्या है, थ्री कॉमन आ रहा है दोनों में, तो हम थ्री बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर प्लस का थ्री हमने बाहर निकाल दिया, तो यहाँ पर क्या बचा, टू माइनस का थ्री एक्स, इस टाइप से यहाँ पर आ जाएगा। एंड यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्री एक्स माइनस टू है एंड यहाँ पर क्या है, टू माइनस थ्री एक्स है। यहाँ पर जो थ्री एक्स है वो प्लस का है, यहाँ पर थ्री एक्स माइनस का है। तो हमें क्या करना होगा, हमें सेम करना है। तो सेम करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें माइनस कॉमन लेना होगा। तो अगेन इसको two y three x minus two, अब इसमें से हम माइनस कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर जो थ्री एक्स माइनस का है वो तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस का, एंड टू यहाँ पर हो जाएगा माइनस का टू, एंड थ्री एक्स हो जाएगा यहाँ पर प्लस का। इस टाइप्स में हमने माइनस बाहर निकाल लिया है, तो यहाँ पर माइनस माइनस हो जाता है प्लस, तो मैंने टू के आगे लगा दिया माइनस, तो माइनस की मल्टीप्लाई हम करेंगे अंदर, तो, तो प्लस यहाँ पर हो जाएगा। और नेक्स्ट ये प्लस का है, यहाँ पर पहले माइनस का था, मैंने बाद में इसको प्लस कर दिया, तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो यहाँ पर साइन आ जाएगा माइनस का। तो इस तरह से यहाँ पर हो गया। इसको हम इस तरह समझ सकते हैं, जब हमने माइनस बाहर निकाला, जो प्लस के हैं वो हो जाएंगे माइनस के, जो माइनस के हैं वो यहाँ पर हो जाएंगे प्लस के। टू प्लस का था माइनस का हो गया, एंड जो थ्री माइनस का था वो यहाँ पर प्लस का हो गया। एंड यहाँ पर देखिए माइनस का टू है एंड प्लस का थ्री एक्स है, यहाँ भी माइनस का टू है प्लस का थ्री एक्स है, दोनों यहाँ पर सेम है, तो कॉमन यहाँ पर आ जाएंगे ये, तो three x minus two and next यहाँ पर टू वाई माइनस थ्री। तो इस तरह से यहाँ पर ये फैक्टराइज हो जाएगा। तो इस तरह से आपको question number 3 के ऑल पार्ट का सोल्यूशन करना है। I hope आपको सभी पार्ट का सोल्यूशन बहुत इजीली अंडरस्टैंड हुआ होगा।